बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। रब्बिश रहली सदरी व यसर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, आज दूसरा रोज़ा है। ये हमारे रब का हम पर बहुत बड़ा करम है कि हमारे रब ने हमें फिर से रमज़ान शरीफ जैसे बाबरकत बारहमत वाले महीने में दाखिल किया। रमज़ान शरीफ बहुत ही रहमत वाला और बरकतों वाला महीना है और इस बरकत वाले महीने में एक ऐसी बरकत वाली रात है जिसमें रब्बुल आलमीन ने कुरान शरीफ को नाजिल फरमाया। ये महीना रहमतों का, बरकतों का महीना है। ये महीना दुआओं की कबूलियत का महीना है। इस महीने में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। और इस महीने में बंदा अपने रब से जन्नत तलब करके जन्नत हासिल करता है और जहन्नम से नजात पाता है। तो इस महीने में हमें अपने रब से बहुत सारी दुआएं करनी चाहिए। हमें दुआओं में मशगूल रहना चाहिए। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, और मेरा शुक्र करो और मुझसे कुफ्र ना करो। ये सूरह बकरा की आयत है। सूरह अल-अहज़ाब में मेरा रब फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह को कसरत से याद करो। वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा वज़्ज़ाकिराती अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। और वो मर्द जो अल्लाह को बहुत याद करने वाले हैं और याद करने वाली औरतें, अल्लाह ने इनके लिए बख्शिश और बहुत बड़ा अजर तैयार कर रखा है। ये सूरह अल-अहज़ाब की आयत है। सूरह अल-अराफ में मेरा रब फरमाता है, वज़कुर रब्बका फ़ी नफ्सिका तदर्रुअ व ख़ीफ़तन व दूनल जहरी मिनल क़ौली बिल गुदुवी वल असाली वला तकुम मिनल गाफिलीन। और अपने रब को आजिज़ी और खौफ से अपने दिल में बुलंद आवाज़ किए बगैर सुबह व शाम याद करो और गाफिलों में से ना हो। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स की मिसाल जो अपने रब को याद करता है और जो अपने रब को याद नहीं करता, ज़िंदा और मुर्दा की तरह है। ये बुखारी की हदीस है। तिर्मिज़ी से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कि क्या मैं तुम्हें वो अमल ना बताऊं जो तुम्हारे सब अमाल से बेहतर, तुम्हारे शहंशाह के पास सबसे पाकिज़ा, तुम्हारे दर्जात में सबसे बुलंद और तुम्हारे सोना चांदी खर्च करने से बेहतर है, और तुम्हारे लिए इससे भी बेहतर है कि तुम अपने दुश्मनों से मिलो, तुम इनकी गर्दनें मारो और वो तुम्हारी गर्दनें मारें। सहाबा रज़ी अल्लाह ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का ज़िक्र करना। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपने बंदे के गमान के मुताबिक हूँ जो वो मेरे साथ रखता है, और जब वो मुझे याद करे तो मैं इसके साथ हूँ। अगर वो मुझे अपने नफ्स में याद करे तो मैं इसे अपने नफ्स में याद करता हूँ, और अगर वो किसी जमात में मुझे याद करे तो मैं उसे ऐसी जमात में याद करता हूँ जो उससे बेहतर है। और अगर वो एक बालिश मेरे करीब आए तो मैं एक हाथ इसके करीब आता हूँ, और अगर वो एक हाथ मेरे करीब आए तो मैं दोनों बाजुओं के फैलाव के बराबर इसके करीब आता हूँ, और अगर वो चलकर मेरे पास आए तो मैं दौड़कर इसके पास आता हूँ। तिरमिज़ी की हदीस है कि अब्दुल्ला बिन बसर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ पर इस्लाम के अहकाम बहुत ज़्यादा हो गए हैं, आप मुझे कोई एक, एक चीज़ बताएं जिसको मैं मजबूती से पकड़ लूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी ज़बान हमेशा अल्लाह के ज़िक्र से तर रहे। तो कुरान व हदीस की रोशनी से हमें पता चला कि हमें हर वक्त अल्लाह का ज़िक्र करना चाहिए, हमें अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहना चाहिए, हमें दुआएं करनी चाहिए, दुआएं जो हमारे लिए है, हमारे हक़ में बेहतर है, और इस माह मुबारक में तो बहुत ज़्यादा करनी चाहिए क्योंकि ये कबूलियत का महीना है और इस माह में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी हर दुआओं को इंशाअल्लाह कबूल करवा लेंगे। आमीन। तो आए आज हम ये जानते हैं कि हमें कुरान हदीस की रोशनी में इस माह मुबारक में कौन कौन सी दुआएं ज़्यादा से ज़्यादा मांगनी चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात में किसी वक्त जागे और वो जागते वक्त ये कहे, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम रब्बिग़फिरली। अकेले अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं, इसी के लिए मुल्क है और इसी के लिए हमद है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह पाक है और सब तारीफ़ इसी के लिए है, इसके सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और अल्लाह सबसे बड़ा है और बुलंदी और अज़मत वाले अल्लाह की मदद के बगैर ना किसी चीज़ से बचने की ताकत है और ना कुछ करने की कुव्वत है। फिर ये दुआ करे, रब्बिग़फिरली, ए मेरे रब मुझे बख्श दे, तो इसे बख्श दिया जाता है। वलीद रावी ने बयान किया कि या तो आपने ये फरमाया, फिर कोई दुआ करे तो इसकी दुआ कबूल होती है, फिर अगर उठ खड़ा होकर वज़ू करे और नमाज़ पढ़े तो इसकी नमाज़ कबूल होती है।
आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं इस बात से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि मैं ऐसे नादानों में शामिल हूँ, यानी मजाक में झूठ बोलने वालों से। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम, ए हमारे परवरदिगार हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, बेशक तू और सिर्फ तू ही हर एक की सुनने वाला और हर एक को जानने वाला है। रब्बना वजअलना मुस्लिमीना लका व मिन ज़ुर्रियातिना उम्मतम मुस्लिमतन लका व अरीना मनासिकाना व तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम। ए हमारे परवरदिगार, हम दोनों को अपना मुकम्मल फर्माबरदार बना ले और हमारी नस्ल से भी ऐसी उम्मत पैदा कर जो तेरी पूरी ताबेदार हो, और हमको हमारी इबादतों के तरीक़े सिखा दे और हमारी तौबा कबूल फरमा ले। बेशक तू और सिर्फ तू ही माफ़ कर देने का कुगर और बड़ी रहमत का मालिक है। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनत व फ़िल आखिरति हसनत व क़िना अज़ाबन्नार। ए हमारे परवरदिगार, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई, और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा ले। और भी बहुत सारी दुआएं हैं, ज़िक्र है जो हमें हर वक्त करते रहना चाहिए। हम किचन में काम कर रहे हों, कुछ कर रहे हों, तो भी हमारे हमारी ज़बान में अल्लाह का ज़िक्र रहना चाहिए। जैसे ये Dua, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही अदद ख़ल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदादा कलिमाती। रमज़ान की खुसूसी Dua है ये, अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तगफिरुल्लाह वसअलुकल जन्नत व अऊज़ु बिका मिनन्नार। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मैं अल्लाह से मग़फ़िरत चाहता हूँ। ए अल्लाह, मैं तुझसे जन्नत का सवाल करता हूँ और जहन्नम से तेरी पनाह चाहता हूँ। इसके अलावा हर वक्त ये ज़िक्र करते रहें, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबी व अतूबु इलैह। अल्लाहुम्मा अग़फिर ली। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बलन। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। मुझे अल्लाह ही काफ़ी है, इसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। मैंने उसी पर भरोसा किया, वो अर्श अज़ीम का रब है। तो ऐसी बहुत सारी दुआएं हैं जो हमें करनी है। हमें अपने रब के ज़िक्र में मशगूल रहना है। तो हमें इस माह मुबारक की रहमतों और बरकतों को पूरी तरह समेटना है और अपने रब को राज़ी करना है।
या अल्लाह हमें कहने, सुनने और समझने की और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा, आमीन। आप सबको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन में क्लिक करना ना भूलें और कमेंट के ज़रिए अपने कीमती मशवरों से मुझे नवाजें। खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अगले वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।